घर पर डैमेज बालों को रिपेयर कैसे करें? क्या आपके बाल डैमेज हो गए हैं? अगर आपको बहुत सारे बालों के घरेलू उपाय अपनाने के बाद भी कोई फर्क महसूस नहीं होता है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस लेख में दिए गए डैमेज बालों को रिपेयर करने के घरेलू उपाय आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। यदि आप सोच रहे हैं कि बालों के लिए इन घरेलू नुस्खों को कैसे तैयार किया जाए और इसे अपने बालों की देखभाल की दिनचर्या में कैसे शामिल करें, तो वीडियो में दिए गए टिप्स आपकी मदद करेंगे। डैमेज बालों को रिपेयर करने के टिप्स। क्या आपके बाल सूखे और बेजान दिखते हैं? क्या आपके बाल दोमुहे और घुंघराले हैं? बाल बहुत आसानी से डैमेज हो जाते हैं और इनको रिपेयर करने में समय लगता है। अच्छी बात यह है कि कुछ आसान तरीके हैं जिनका उपयोग करके आप अपने डैमेज बालों को रिपेयर कर सकते हैं और उन्हें फिर से स्वस्थ बना सकते हैं। एवोकेडो से क्षतिग्रस्त बालों की मरम्मत करें। डैमेज बालों को रिपेयर करने की शुरुआत एक फल के साथ करें। फल का नाम एवोकेडो है। यह भारतीय बाजारों में आसानी से उपलब्ध है। डैमेज बालों को रिपेयर करने के लिए क्या करना है? आपको केवल एवोकेडो को मैश करना है। उसका बीज निकालें। इसमें एक अंडा फेंटें। अब इसे अपने गीले बालों पर लगाएं। इसे 20 मिनट के लिए बालों पर लगा छोड़ दें। अब बालों को धोएं और साफ करें। यदि आपके बाल स्वस्थ हैं तो इसे महीने में केवल एक बार उपयोग करें और यदि आपके बाल डैमेज हैं तो सप्ताह में एक बार यानी महीने में चार बार इसका उपयोग करें। कुछ दिनों के बाद आपको बालों में फर्क महसूस होगा। एवोकेडो विटामिन, आवश्यक फैटी एसिड और खनिजों में समृद्ध है। यह आपके सूखे बालों की खुश्की को दूर करता है और इसे एक प्राकृतिक चमक देता है। इस घरेलू उपाय के कुछ दिनों के बाद आपके बाल बहुत चमकदार और स्वस्थ दिखने लगेंगे। डैमेज बालों को रिपेयर करने के लिए मक्खन से हेयर मसाज। बटर या मक्खन एक बहुत ही सामान्य वस्तु है जो लगभग सभी रसोई में उपलब्ध होती है। यदि आपकी रसोई में ये नहीं भी है तो इसे डैमेज बालों को रिपेयर करने के लिए मार्केट से खरीदा जा सकता है। रूखे, सूखे, बेजान बालों में मक्खन का यह घरेलू उपचार उन्हें फिर से जीवित कर सकता है। कैसे? चलिए हम आपको बताते हैं। मक्खन से डैमेज बालों को रिपेयर करना बहुत सरल है। आपको बस अपने सूखे बालों की मक्खन से मालिश करनी है। जब मक्खन पूरी तरह से बालों की जड़ों तक पहुंच जाए तो शॉवर कैप के साथ सिर को कवर करें। इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दें। इस बीच आप अपने अन्य कामों को कर सकते हैं। आप जो भी करते हैं उसका मकसद सिर्फ आधा घंटा बिताना होता है। अब शॉवर कैप हटा दें। जैसा कि आप बालों में सामान्य शैम्पू करते हैं वही कर लें। मक्खन को बालों से पूरी तरह से घुलकर अलग हो जाना चाहिए। बालों में चिपचिपाहट नहीं होनी चाहिए। यदि आप महीने में दो बार ऐसा करते हैं तो यह पर्याप्त है।
आप अपने डैमेज बालों में खुद फर्क महसूस करेंगे। क्षतिग्रस्त बालों को रिपेयर करने के लिए शैम्पू ऑमलेट। अंडे में शैम्पू डालकर कोई ऑमलेट न बनाएं। आपको बस एक अंडा लेना है और उसे तोड़कर एक कटोरे में रखना है। इसमें थोड़ी मात्रा में शैम्पू मिलाएं। इसे अपने बेजान और सूखे बालों पर पाँच मिनट के लिए लगाएं और अच्छे से धो लें। इस उपचार से बालों में प्रोटीन की मात्रा में वृद्धि होती है। और आप पहले से ही जानते हैं कि बालों के स्वास्थ्य के लिए प्रोटीन कितना महत्वपूर्ण है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।